बाकी सभी दिन तुम करते जाती करते जाती।
हेलो फ्रेंड्स, मैं गुरु भाई हिंदी रैपर। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूं FL STUDIO 20 के अंदर हम boya MIC, इस MIC को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें बिल्कुल सिंपल सा स्टेप है, आपको पहले ये जो MIC है प्लग कर लेना है अपने पीसी के अंदर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक SETTING है, यहाँ पे Camera मोड आपने ऑन कर देना है, जो कि आपको बटन दबाते ही पता लग जाएगा कि यहाँ पे recording शुरू हो गई है, यानी कि आपके सिस्टम के अंदर यहाँ पर पंपिंग दिखा देगा। अगर मैं साउंड के अंदर जाऊँगा तो यहाँ पर दिखा देता है कि जब कोई बोलता है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर दिखा रहा है एक microphone अटैच हो रखा है, तो जब मैं बोल रहा हूँ तो ये पंप कर रहा है। इसके अंदर दो MIC आपको दिखाई दे रहे हैं, पर आपको इस वाले MIC को ही ध्यान देना है, क्योंकि ये जो दूसरा MIC है मेरा, जो Camera लगा हुआ है जिससे मैं बात कर रहा हूँ, उसकी recording आपको थोड़ी-थोड़ी इसमें दिखाई दे रही है। तो इसको इग्नोर करिए, नीचे वाले पे ध्यान दीजिए जिसमें लिखा आ रहा है हाई डेफिनेशन ऑडियो डिवाइस। अब इसका मतलब है कि आपके MIC का नाम है high definition audio device, okay. तो boya नाम नहीं आएगा, कहीं आप boya नाम ढूंढने लग जाओ। अब इतना सा हो गया, आप इसको डबल क्लिक करके सिलेक्ट भी कर सकते हो, नहीं करना तो भी कोई बात नहीं है, आपका सिस्टम चल जाएगा। अब FL STUDIO software के अंदर आ जाना है या किसी भी डॉ सॉफ्टवेयर के अंदर आ जाना है जहां पर उसकी ड्राइवर के SETTING है। ऑप्शंस में जाएंगे, ऑडियो SETTING में जाऊंगा। ऑडियो SETTING में यहाँ लिखा हुआ है कि इनपुट एंड आउटपुट, तो इसके अंदर आपको FL STUDIO का ASIO driver select कर लेना है। अब ये सिलेक्ट हो गया है मेरा। अब मैं इसके ऊपर सिलेक्ट करूंगा बफर लेंथ के ऊपर, यानी कि मुझे अब इसकी वो SETTING चाहिए जहां पर ये बताएगा मुझे कि इनपुट और आउटपुट क्या लूंगा। इनपुट का मतलब होता है कि अपने अंदर, यानी कि सिस्टम अपने अंदर क्या लेगा, ठीक है। आउटपुट का मतलब है कि सिस्टम अब बाहर क्या देगा। इनपुट में आएगा आपकी आवाज़, वो आवाज़ लेगा यानी कि वो MIC से लेगा, तो इनपुट में आएगा आपका MIC और आउटपुट में आएगा स्पीकर, क्योंकि कानों में सुनना है तो स्पीकर तो चाहिए। उसी तरह से आपको ध्यान देना है। बस ये किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर हो, चीज़ यही फॉलो करती है, बस आपको उसमें ध्यान देना है। क्या पता कोई और ड्राइवर हो उसमें इनपुट आउटपुट दिया हो, क्योंकि वहां पर भी ये सेम SETTING आपको मिल सकती है, तो आप ये बात ध्यान दीजिए। अभी हम FL STUDIO के ऊपर हैं, तो बफर लेंथ के ऊपर मैं क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही आ जाएगा ऑप्शन, और यहाँ पर देख सकते हैं इनपुट में लिख रखा है Microsoft high definition audio devices, जैसा कि यहाँ पर भी लिखा हुआ है। recording में गए, हाई डेफिनेशन ऑडियो डिवाइस, तो ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर भी लिख रखा है रेडी, तो आप वहां पर देख सकते हो कौन सा रेडी है। अगर यहाँ पे रेडी नहीं लिखा आ रहा तो वो नहीं चल रहा होगा। ओके, अब मैं इसे काट देता हूँ। इनपुट हो गया ओके। ऐसे कुछ नाम लिखे आ सकते हैं। ये जो लाइन इन आ रहा है <clears throat> लाइन वन टू आ रहा है, ये मेरा वो ड्राइवर है जो मेरा ऑडियो Interface से कनेक्ट है, पर अभी मैं स्क्रीन recording कर रहा हूँ तो मैंने वो एक्टिवेट नहीं किया और ऊपर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो इसलिए मैंने boya Mic को ही चलाना है, तो मैं boya Mic को ही सिलेक्ट करूँगा। तो उसके लिए मेरे पास है ऑडियो, मतलब ऑडियो डिवाइसेस मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब आते हैं आउटपुट के अंदर, इसमें स्पीकर लेने हैं। स्पीकर मैंने ले रखा है एम ऑडियो का स्पीकर। हम एम ऑडियो के स्पीकर क्यों ले रखे हैं, <clears throat> इस चीज़ में आपका कंफ्यूजन होएगा थोड़ा सा। अगर आपके पास ड्राइवर है तो कॉमन सी बात है कि आप, मतलब ऑडियो Interface है तो कॉमन सी बात है कि आप ऑडियो Interface का नाम ही इनपुट में सेलेक्ट करोगे। अगर आपके पास ऑडियो Interface है ही नहीं, आपने कोई होम थिएटर लगा रखा है, तो आपको जो SETTING सेलेक्ट करनी है आपको करना है अपने कंप्यूटर के ड्राइवर, यानी कि आपके कंप्यूटर के अंदर नाम आ सकता है, जैसे रियल टेक के नाम से आ सकता है, ठीक है, तो वो हो सकता है, तो वो आपको इसके अंदर सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो आप में ये भी आ सकता है डिजिटल ऑडियो नाम से आ सकता है, जैसे कि हाई डेफिनेशन ऑडियो डिवाइसेस था, उसी तरह से हाई डेफिनेशन ऑडियो डिवाइसेस भी नाम आ सकता है। अगर आपको कन्फ्यूज़न रहे तो आप ये क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी मेरे सिस्टम के अंदर दो तीन ड्राइवर डले हुए हैं, इसलिए इतने सारे नाम आ रहे हैं, पर आपके सिस्टम में मुश्किल से दो ही नाम आएंगे। एक या तो रियल टेक नाम से आएगा स्पीकर्स का, या तो हाई डेफिनेशन ऑडियो डिवाइसेस नाम से आएंगे। तो इस बात को ध्यान रखना। अगर आपके पास Graphic Card लगा हुआ है तो Graphic Card के नाम भी आ सकते हैं, पर Graphic Card से नहीं होगा, वो स्क्रीन से कनेक्शन होते हैं तब जाके चलता है। मेरा स्क्रीन से साथ कनेक्शन नहीं है, पर फिर भी अगर आपके पास हाई एंड कंप्यूटर है, Graphic Card लगा हुआ है, तो आप उसमें एनवीडिया के Graphic Card या जो भी कंपनी का आपका Graphic Card होगा उसे आप सेलेक्ट करके देखें, हो जाएगा। मैं छोटी सी बात दोबारा से बता देता हूँ। इनपुट में आपने लेना है Mic boya का और या कोई भी कंपनी का Mic जो आपने लगा रखा होगा। उसी तरह से स्पीकर सेलेक्ट कर लेने हैं जो आपने लगा रखे हैं, यानी कि नाम वही आएंगे जो आपने सिस्टम यूज़ किया है। बस अगर आपने Usb Mic लगाया है तो उसमें भी ऐसे ही आएगा। इनपुट के अंदर आपको USB Mic select करने हैं और आउटपुट के अंदर अपने स्पीकर सेलेक्ट करने हैं। स्पीकर तो हमेशा एक ही चला रहे होंगे तो वही सेलेक्ट सेलेक्ट करोगे, कॉमन सी बात है। तो बस इतनी सिलेक्शन करनी है। बफर लेंथ दो सौ छप्पन पे सिलेक्ट करना है। वो क्यों? क्योंकि जब आप बोलते हैं, मैं बात करता हूँ, तो उसमें क्या होगा, थोड़ा सा लेट आने की आशंका खत्म हो जाती है। यानी कि जब मैं बोलूँगा हेलो, उसी वक्त ही recording हेलो रिकॉर्ड होगा। अगर आपको लगता है कि मैं बोलता हूँ हेलो, अब थोड़ा सा लेट चला जाता है, यानी कि उसमें बफर लेंथ की कमी है। वो बफर लेंथ कितना भी हो सकता है, यानी कि दो सौ बारह, एक हज़ार चौबीस, दो हज़ार अड़तालीस। तो आपको ध्यान देना है कि मुझे बफर लेंथ अब कम करना पड़ेगा। कम जब करोगे तो आपकी recording की जो आमने सामने बातचीत हो रही है उसमें डिले नहीं होगा।
यानी कि एक साइड से आप बोल रहे हो, दूसरी साइड से सुन रहे हो, तो एक तरह से बातचीत ही हो गई, तो वो डिले नहीं होगा, तो उस चीज़ का ध्यान देना आपने। अब ये कट कर देना है। यहाँ चौवालीस हज़ार एक सौ हर्ट्ज़ मैंने सेलेक्ट किया हुआ है, जिसे हम सैंपल रेट बोलते हैं। इसके बाद ये कुछ setting है, आप देख लीजिए। सीपीयू के सभी मोड मैंने ऑन रखे हुए हैं, डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपने क्या सेलेक्ट किया हुआ है। अभी मैं इसे काट देता हूँ। अब यहाँ MIC पे जाऊँगा, यहाँ पे MIC वन सेलेक्ट करूँगा, इन वन। अब सिलेक्शन कैसे करनी है, ये मास्टर पे सेलेक्ट नहीं करना। बहुत लोग मास्टर के ऊपर सेलेक्ट कर देते हैं, फिर बोलते हैं कि मेरी आवाज़ और जो Music है दोनों के दोनों मिक्स होके सुनाई दे रहा है, अब मैं उसको अलग कैसे करूं। वो गलती ये होती है कि आप मास्टर के ऊपर ही recording करते हो, तो मास्टर में recording करने से नुकसान यही है कि जो भी मास्टर में बज रहा होगा वो सभी का सभी recording में आ ही जाता है, क्योंकि वो मास्टर ट्रैक है, उसमें तो सब कुछ बजेगा। अब लेते हैं कोई खाली ट्रैक। <clears throat> खाली ट्रैक आ जाता है जैसे छः के बाद, यहाँ आप देख सकते हैं खाली ट्रैक है कि नहीं, one two three four, four तक मेरे ट्रैक भरे हुए हैं, तो मैं फोर तक नहीं लूँगा, फाइव से लूँगा, क्योंकि फाइव ट्रैक मेरा खाली है। इन वन, ऊपर वाले इन वन और टू को मत सेलेक्ट करना, ये स्टीरियो है, अभी हमें मोनो में काम करना है। मोनो होता है हमारी सिंगल आवाज़, स्टीरियो होती है हमारी लेफ्ट राइट वाली आवाज़, यानी कि जो वाइड एंगल की होती है उसे हम स्टीरियो बोलते हैं, जिसमें लेफ्ट और राइट सुनाई देता है ज़्यादा। मोनो हमारी आवाज़ मोनो में ही आती है, तो हम इन वन सेलेक्ट करते हैं। अब मेरी यहाँ पर recording शुरू हो गई है, यहाँ पे नॉइज़ भी आ रहा होगा पीछे से, तो वो नॉइज़ लेवल के लिए आपको अपने गेन लेवल को setting करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर है मेरे पास ऑडियो, <clears throat> मैं जाऊँगा recording में, डबल क्लिक करूँगा, इसमें जाऊँगा लेवल्स में, यहाँ पर microphone BOOST वाले ऑप्शन को मैं कम कर दूंगा। अब देख सकते हैं इसके अंदर नॉइज़ बहुत कम आ रही है। ओके, तो अब ये जो नॉइज़ बहुत कम आ रही है उसको आपने हैंडल कैसे करना है, ये डबल डबल आवाज़ ना आई इसलिए मैंने बंद कर दिया। तो यहाँ पर अब नॉइज़ नहीं आएगी, जितनी आपको recording करनी है उतनी ही रिकॉर्ड होगा। अब इसके अंदर मैं और लेवल भी कम करके देख सकता हूँ, आप, आप भी देख सकते हो कम करके, जैसा आपको ठीक लगे, पर मैं इतना सफिशिएंट रखूँगा प्लस टेन डी बी तक। ओके कर दूंगा। अब मैं इसके अंदर recording करता हूँ। हेलो हेलो हेलो। अब बिल्कुल नॉर्मल लेवल पे ये ग्राफ बन रहा है जो कि मुझे चाहिए। अगर आपको लगता है कि पास आके रिकॉर्ड करना है तो पास आके भी कर सकते हो, उसमें थोड़ा सा और ज़्यादा बड़ा बड़ा ग्राफ बनेगा, जैसा कि आप देख सकते हो, थोड़ा हैवी सा लगेगा, तो क्वालिटी थोड़ी और अच्छी हो जाएगी, जैसे हिप हॉप वोकल्स के अंदर होती है। अगर आपको थोड़ा दूर से करना है, जैसे आप सिंगिंग कर रहे हो तो थोड़ा दूर से आप कर सकते हो, डिपेंड करता है आपके ऊपर कि जहाँ पर आपको रिजल्ट मिल रहा हो।
अब ये सुन सकते हो आप। अब बिल्कुल नॉर्मल लेवल पे ये ग्राफ बन रहा है जो कि मुझे चाहिए। अगर आपको लगता है कि पास आके रिकॉर्ड करना है तो पास आके भी कर सकते हो। उसमें इसके अंदर आप देख सकते हो कि आपको अगर इसका नॉर्मलाइज लेवल करना है तो डबल क्लिक करके इस नॉर्मलाइज पे क्लिक कर देंगे और थोड़ा सा ग्राफ बड़ा हो जाएगा, जितनी इसकी मैक्सिमम होने की आशंका होगी उतना हो जाएगा। तो ये इतना ज़्यादा ऊपर इसलिए नहीं गया क्योंकि यहाँ पर एक पीक लेवल था, उसको कंट्रोल करने के लिए सिस्टम ने अपने आप समझ लिया कि इससे ज़्यादा नहीं जाना है, वरना नॉर्मलाइज भी ख़राब हो सकता है। तो अभी नॉर्मलाइज को मैं हटा दूंगा और अब आप देख सकते हैं कि कैसा रिकॉर्ड हो रहा है। अभी मैं दूर हूँ तो मेरी आवाज़ भी कम आ रही होगी। मैं अपनी आवाज़ को ऊपर उठा लेता हूँ वापस, इसे MIC बंद करता हूँ। अब मैं अपनी आवाज़ को BOOST किया है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बीच में आवाज़ मेरी बंद भी हो गई थी I think. तो अभी काफ़ी ऊपर लेवल पे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि मैं स्क्रीन recording कर रहा हूँ तो इस कारण से। बाकी आप देख सकते हैं पूरा रेड हो रहा है यहाँ पे। तो इस तरह ही था। मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा कि कैसे हमें रिकॉर्ड करना है, कैसे MIC सेलेक्ट करना है, कैसे हमें उसके नॉर्मलाइज लेवल को सेट करना है, कैसे BOOST को कम करना है। तो इन सेटिंग्स के बदौलत आप अच्छी recording कर सकते हो। होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत धीरे से बढ़ रहे हैं आजकल। सब लोग शॉर्ट्स रील्स में घुस चुके हैं तो हमें तो शायद कोई पूछ ही नहीं रहा। तो थोड़ा सपोर्ट करो, हेल्प करो और चैनल को आगे बढ़ाओ। Have a nice day. जय हिंद।
जैसे मुस्लिमों का ईद और हिंदू की दिवाली, उसी तरह खास दिन अगस्त पंद्रह पैगाम लाया देश का। मेरी बोली मतवाली मिले जुल के चलता भाईचारे का मंत्रा। क्यों मिल के रहते सिर्फ त्योहारों पर, फिर क्यों जात पात लिखते तुम दीवारों पर? क्यों भूल जाते हम इंसान भारत के, जहाँ लड़ाई हो जाती सिर्फ विचारों पर। लोग फेक।